अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है Genetic Code, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। Genetic Code बेसिकली कहा जाता है कम्बिनेशन है तीन nucleotide जो कि सीक्वेंस होता है DNA के ऊपर। इन तीन nucleotide के सीक्वेंस को कहा जाता है Genetic Code है, इसलिए इसको triplet code का भी नाम दिया जाता है। और ये तीन nucleotide अगर देखे जाएँ DNA के पास होते कितने टाइप्स के nucleotide है, चार किस्म के तो nucleotide है DNA के पास। एक है एडेनिन, गोवानिन, साइटोसिन और थायमिन। इनका तीन तीन का कम्बिनेशन बनाते जाओ और जब तीन तीन का कम्बिनेशन बनता जाएगा आप उसको क्या नाम देते जाओगे, Genetic Code का नाम देते जाएंगे। और जब तीन तीन का कम्बिनेशन बनाओगे तो टोटल नंबर जो Genetic Code के बनेंगे वो 64 हैं। जैसे AUG तीन का कम्बिनेशन है, AGA तीन का कम्बिनेशन, UAA तीन का कम्बिनेशन है। तो टोटल नंबर जो Genetic Code है वो 64 हैं। और ये कितने के कम्बिनेशन है, तीन तीन का कम्बिनेशन। वैसे टोटल है कितने Genetic Code, चार हैं, AGCT। ठीक है बेटा, सबसे पहले ना कहा गया कि ये एक एक का कम्बिनेशन होता है, टोटल कितने आएंगे, चार ही हमारे पास Genetic Code आए। वो कहते हैं भाई जान ये गलत है, चार तो नहीं होते, ज़्यादा होते Genetic Code. तो बाद में पता लगा कि यार दो दो का कम्बिनेशन है, पर दो दो के कम्बिनेशन से देखा जाए तो टोटल जो डिफरेंट Genetic Code आते हैं वो 16 है। अब चार और जो 16 ये इनफ नहीं है, क्योंकि ये Genetic Code किसको कंट्रोल करते हैं, amino acid को। टोटल amino acid 20 है हमारी बॉडी के अंदर जो protein को बनाते हैं, तो 20 को 16 या 4 कंट्रोल कर सकते हैं। कहते हैं नहीं, लगता है DNA के ऊपर ये जो चारों nucleotide है इनका कम्बिनेशन तीन तीन का है। तो तीन तीन के लिहाज से जब पता लगाया गया तो टोटल Genetic Code कितने बने, 64। और फिर बाद में क्लैरिफाई हो गया total number of genetic code 64 है और इनका जो कम्बिनेशन है वो तीन तीन का कम्बिनेशन होता है, ना कि टू का ना कि सिंगल का। ये हमारे पास साइंटिस्ट हैं क्रिक, नायरनबर्ग, खोराना, लेडर। इन साइंटिस्ट ने टेस्ट किया था कि वाकई तीन तीन का कम्बिनेशन होता है, कैसे मेकिंग करके artificial messenger RNA and triplet codes इनको बना कर ना इन्होंने टेस्ट किया और बताया हाँ कि टोटल नंबर जो Genetic Code है वो 64 है और इनका जो कम्बिनेशन है वो तीन तीन का कम्बिनेशन होता है। अब 64 Genetic Code में से ना कुछ ऐसे हैं जो प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं, जिसमें आप कह सकते हैं फॉर एग्जांपल translation का जो प्रोसेस है जिसमें protein को बनाया जाता है, उस protein को बनाने के लिए सबसे पहले स्टार्टिंग Genetic Code आएंगे, उनको कहेंगे स्टार्टिंग कोडोन है। और कुछ ऐसे होंगे जो प्रोसेस को रोकते हैं और वो Genetic Code कौन से होंगे, stop codon. तो 64 में से जो stop codon है वो कितने हैं, 3 है, जो प्रेजेंट होते हैं at the end of gene, जो लास्ट में मौजूद होंगे जो प्रोसेस को रोकेंगे। और प्रोसेस को स्टार्ट करने वाले कितने होते हैं, एक होता है। ठीक है, एक स्टार्टिंग कोडोन है, तीन जोन से होंगे वो stop codon है, टोटल कितने होंगे, चार। बाकी जो 60 है ना, 60 वो सारे के सारे protein को बनाने के लिए इन्वॉल्व हैं, protein को बनाएंगे। मगर 60 में से चार ऐसे हैं जो प्रोसेस को रोकते भी हैं और स्टार्ट भी करते हैं। और रोकने वाले कितने हैं, तीन है, और स्टार्टिंग कोडोन कितने हैं बेटा, एक है। MCQs है। वो तीन कौन से हैं, UAA, UGA, UAG। और स्टार्ट करने वाले करने वाला जो कोडोन Genetic Code है उसका नाम क्या बेटा, AUG। तो ये सारे Genetic Code बेटा अगर देखा जाए कहाँ पे होते हैं, DNA के ऊपर मौजूद होते हैं। टोटल 60 जो amino acid को रीड करेंगे, चार तीन स्टॉप कोडोन है और एक कौन सा होगा स्टार्टिंग कोडोन, तो एक और तीन चार, चार और साठ कितने हो गए, टोटल 64 Genetic Code होते हैं बेटा किसके ऊपर, डीएनए के ऊपर। अगर यही जो कॉम्बिनेशन है अगर आपको नज़र आता है मैसेंजर आरएनए के ऊपर, यही तीन का कॉम्बिनेशन, इन्हीं तीन nucleotide का कॉम्बिनेशन आपको मैसेंजर आरएनए पे नज़र आ रहा है, फिर आप इसको कोडोन कहेंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन है। अगर यही तीन तीन का जो कॉम्बिनेशन nucleotide का अगर ट्रांसफर आरएनए के ऊपर होगा तो इसको एंटी कोडोन कहेंगे। तो ट्रांसफर आरएनए के ऊपर तीन nucleotide का कॉम्बिनेशन एंटी कोडोन है और तीन nucleotide का कॉम्बिनेशन मैसेंजर आरएनए के ऊपर कोडोन है, और यही तीन का सीक्वेंस अगर डीएनए के ऊपर है then they are called genetic code है। पहले कहा जाता है ये यूनिवर्सल कोड है, मतलब कि हर जगह पे जो एक कोड है ना, हर सेल के अंदर जो भी दुनिया में जानदार हैं सब में उसका रोल सेम होता है। जैसे ए जी ए, इसका काम है आर्जिनिन amino acid को कंट्रोल करना। देख लें, ए का मैं बता रहा हूँ, ये बैक्टीरिया में भी आर्जिनिन को पकड़ने वाला ये है, ह्यूमन बीइंग के अंदर पकड़ने वाला यही इसको है। तो ये जो कोड है ये क्या होगा, Genetic Code यूनिवर्सल है। मगर बाद में पता लगा कि भाईजान ये 64 जोन से ना हर जानदार के अंदर डिफरेंट amino acid के लिहाज से बने हैं, ना कि सेम के लिहाज से। फिर हमने क्या दिया, ये यूनिवर्सल नहीं है। मिसाल दे रहा हूँ आपके सामने, जैसे आपको पता है सेल के अंदर दो डीएनए, एक माइटोकॉन्ड्रिया का डीएनए, एक न्यूक्लियस का डीएनए। न्यूक्लियस के डीएनए के अंदर ये जो UGA है ये स्टॉप कोडोन है, पर यही जोन सा अगर देखा जाए माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ये ट्रिप्टोफोन को कंट्रोल करता है। अगर न्यूक्लियस के अंदर ए जी ए को देखा जाए ये आर्जिनिन को कंट्रोल कर रहा है, और यही ए जी ए स्टॉप कोडोन है माइटोकॉन्ड्रिया के डीएनए के अंदर। दोनों सेम है पर दोनों का रोल देखो डिफरेंट है। ए यू ए रीड करता है आइसोल्यूसिन को, डीएनए का है, और ए यू ए जो माइटोकॉन्ड्रिया का ये Genetic Code है डीएनए का, वो मिथियोनिन को कंट्रोल कर रहा है। तो यहाँ से पता लग गया कि दोनों का जो फंक्शन है डिफरेंट जगह पे डिफरेंट है, आप इसको यूनिवर्सल नहीं कह सकते, ये नॉट यूनिवर्सल है। आप बुक के अंदर पूरा टेबल बना होगा, पूरे के पूरे 64 आपके सामने Genetic Code होंगे, आप उनको देख लीजिएगा। पर ये सिंपल सा एज इट इज़ ही टॉपिक लिखना होता है, पेपर के अंदर पूरा टेबल नहीं बनाना होता। इसमें एमसीक्यू शॉर्ट क्वेश्चन जो जो बने मैंने उसको डिफरेंट कर दिया। ये एक एज अ लॉन्ग क्वेश्चन है जिसका नाम क्या बेटा है, Genetic Code. ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।